आपको पता है जब एक रोड को बनाए जाता है तो इसको पिलेन करना सबसे मुश्किल काम होता है लेकिन अभी ये काम हातों से नहीं बलगी कुछ इस्तरे के रोलर से किया जाता है जो गोल-गोल घूम कर राष्टे को बिल्कुल समतर कर देता है बरकस इसके सामने कंक्रीट को डालते जाते है और ये अपने आप सड़क को बनाता जाता है इसे कर्ब रोलर मेनुफेक्चरिंग कहते हैं बहीं रोड की साइड में नालिया बनाने के लिए ज़्यादा उब्रे हुए भाग का इस्तमाल किया जाता है इस बेलेन नूमा रोलर को चलाने के लिए दो लोगों की जरूरत पड़ती है और तोर ये देखिए दोस्तों समुद्र में लगा हुआ कूरेदान होता है समुद्र में लगा होने के कान इसे सीविन कहा जाता है ये लगातर पानी को अपने अंदर खिषता रहता है जिसके साथ पानी का सारा कच्रा भी इसके अंदर खिचा चलाता है इस सीविन के अंदर पानी तो बाहर निकल जाता है लेकि समुद्र का कच्रा इसके अंदर ही फस जाता है जिसको बाद में असानी से बाद निकाल लिया जाते है